निफ्टी पर एक व्यू ले लेते हैं, आज की जानकार हमार साथ मौजूद हैं, किरन जादव हमार साथ हैं किरन गुड आफ्टनून, पहले तो निफ्टी पर एक आउटलूक दीजिए, 10-880 के नजदिक अभी निफ्टी ट्रेड कर रहा है यहां पर तेजी वाले ट्रेडर्स क्या पोजिशन होल्ड रखें और नई पोजिशन के यसाब से क्या रनीति आप रेकमेंड करेंगे अफ्टन दिबाले जी, पिछले 3-4 दिनों से हम तेजी की कवायत करते आ रहे हैं और मेरा मानना है कि इदर से और भी बड़े देखने हो मिलेगी अभी ट्रेलिंग स्टोक लॉस का इस्केमाल करना चाहिए हाइर इस्टेडर्स ने लॉंग पोजिशन भी क्रियाट कर सकते है अभी के लिए अगर कोई लॉंग करता है तो 10,850 का स्टोक लॉस रहेगा और टार्गेट के लिए 10,930 के लेवल साब को कल दुपयर कर देखने हो मिल जाने चाहिए जो अंडर्गेट है वो बहुत स्टोक लॉस रखना होगा लेकिन आप एक एक करके हम स्टोक्स पिक करते हैं और उन पर चर्चा करते हैं शुरुआत कर लेते हैं फार्मा से क्यूंकि फार्मा की सेहत जवर्दस सुद्री है पहले बड़े स्टोक्स की बात करें तो सन फार्मा, सिपला, डॉक्टर एडीज ये मजबूत है मिट कैप, स्मॉल कैप में टॉरेंट फार्मा, नेक्टर लाइफ, बाल फार्मा, कैडिला ये अच्छी मजबूती दिखा रहे है किरन क्योंकि 4 दिन से लगातार तेजी बनी है तो ऐसे में किसी भी स्टोक को अगर पिक करेंगे तो वो 10%, 12%, 5% तक कमूफ दे चुका है अब ये बताइए कि कोई नई तेजी अगले 1-2 दुनों के लिए या फिर इस सीरीज के लिए बनानी हो तो कौन सा फार्मा स्टोक पिक करना चाहिए सन फर्मा ही रहेगा सन फर्मा में मुझे लगता है कि छोटी सी गरावट आजाने चाहिए उदर एक करीदार की लेवल मैं देता हूँ जहां पर आपको लॉंग पोजिशन से क्रेट करने चाहिए तो मेरा मानना है कि जो सन फर्मा आज बहुत गैप से तुला था और उसके बाद प्रसा करेक्ट हो रहा है मेरा मानना है कि 5.40 ततर नीचे आ सकता है और 10.11 रुपए नीचे आ सकता है करेंट लेवल से उधर तेजी करने चाहिए अगर आप तेजी करते तो रिष्टो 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 भी प्रेवल दाएगा 5.33 का स्टॉप लॉस रहे और वाफिस एक बार 5.60 के और हम चलते नाद लाएंगे दूसरा काउंटर जो बहुत खास देखने में मिल रहा है लुपिन में भी मुझे लगता है कि चोटी सी गिरावट के ही करेदी करना चाहिए आपी के लिए आवर्ट करना चाहिए क्योंकि 7.65 से 876 तक बहुत तो वर्टिकल राली हमने देखी है तो मेरा मानना है कि एक अच्छा सपोर्ट 8.55 के करीब है इन लेवल का अगर मिन्ता है तो एक 10 रुपए के साथ लाउन पोजिशन्स क्रेट करने चाहिए मुझे लगता है कि वाफिस एक बार अपमूट देखिंग में जाना चाहिए तो ल्यूपिन असन फार्मा ये दो स्टोक जो करना को पसंद है लेकिन एक स्टोक देखिए वो है कैश का और अब ये दिन के उपरी सरुपर आचुगा है वो है मुथूट कापिटल मुझे याद है संदीब जैन जो एक्सपर्ट हमारे शो में आते हैं उनकी इंवेस्टमेंट पिक भी है और अब ये दिन के उपरी सरुपर लगपक 10% की बढ़त के साथ ट्रेट कर रहा है एक बार इसके चार्ट देखे बताईए किरन कैश का स्टोक है मुथूट कापिटल लेकिन अच्छा प्राइस सेक्षन आज के सेशन में हो रहा है क्या रेकमेंडेशन है बिल्कुल स्ट्रॉंग चार्ट मैटन है आज ही फ्रेश बेक आउट डेखनी मिल रहा है यह फॉर्ण फ्रेट लेकर वाल्यू करीबन 890 है 890 पर रहा है इसके ऊपर यह स्टॉप इसके ऊपर यह बहुत स्ट्रॉंग बहुत अच्छा बाय बनता है थोड़ सा deep down stop loss रहेगा क्योंकि 890 का breakout लेवल है उसके नीचे ही आपका stop loss रहना चाहिए तो 875 का delivery based आपका stop loss होना चाहिए और targets के लिए आप expect कर सकते है 1120 के लेवल सा अगर आप 5-6 दिन देते हैं ठीक है तो यह मुतूर कापिटल पर नजर रहे है किरन का लेकिन IT shares पर चर्चा कर लेते हैं पहले तो किरन TCS पर अपनी सलहा दीजिए constant performer यह stock रहा है और आज तो खबरों में भी है 15 जुन को board बेठा के जिसमें buyback पर फेसर लिया जाग और आप देखी पौने 3% उपर यह stock आ चुका है 1829 के लेवल स्पर इन फाक्ट आज का stock of the day भी था और जो पहला target था इसमें वो था 1825 का जो की achieve हो चुका है दूसरा लक्षे है 1850 का तो TCS आज का stock of the day एक दमदा performance दिखाते हुए TCS पर पहले रायत दीजिए किरन तेजी वाले traders के अभी भी hold रखें बिल्कुल hold करके चलना चाहिए मुझे लगता है जब तक 15 तरीक के जब यह bypass का offer आता है तब तो यह stock फोड़ा सबी retrace करता नदर आएगा इसने 26 April से जो consideration किया है उसका breakout आज देखने को मिल रहा है strong volumes है डेरोटी rate अप pretty strong है तो मेरा मानना है कि इधर से upside देखने को मिल जाने चाहिए मेरा मानना है कि 1870 के targets अब को कल तक देखने को मिल जाने चाहिए 1870 के targets कल तक देखने को मल सकते हैं TCS में यह सला है किरन की stock पर एक Infosys पर भी इपने राय दीजिए IT एक तो flavor में है दूसरा कल Infosys के लिए दिन बहुत खास है कल Infosys के पचीस साल पूरे हो रहे है लेस्टिंग को और आप देखिए अभी जो level है Infosys का वो 1278 का है Infosys आपको कैसा लग रहा है अभी? Infosys पे शायद rumors चल देए कि bonus आ जाएगा 25 साल लगते होए तो मेरा मानना है कि जिस तरीके से अपमोव आई है, वर्टिकल अपमोव है प्रैक्टिकली 1100 रुपए से वन वे उपर चल रहा है 1280 तक ट्रेड होता नजला रहा है तो मेरा मानना है कि इधर से अपसेट तो बिल्कुल बनती है Momentum के इस साब से पर बोनस एक्सपेट करना बराबर बात नहीं रहेगी मुझे नहीं लगता बोनस हैगा यह पस्नलोग है पर फिर भी अभी ट्रेडिंग स्टाप्रास में 1268 का सेस करूँगा 10 रुपए का नीचे ट्रेडिंग स्टाप्रास लगा यह को पोड़ किलेगा मुझे रखते हैं कि इज़र से आवाँ भी बड़े देखने को मिल सकते हैं इन्फोसिस में यह सला किरन की ओर से आते हुए अभी 1270 के लेवल्स इसमें देखे जा रहे है लेकिन आज पेज इंडस्ट्रीज यह एक स्टॉक है लेकिन किरन आपकी सलाज यह पेज इंडस्ट्रीज पर क्योंकि यह वायदा बाजार का भी हिस्सा है आज खबरों में भी है कि जो इन्होंने जोकी के साथ करार है वो एक्स्टेंड किया है 2014 तक तो अच्छी खबर है और स्टॉक में अच्छा आक्शन बे दिख रहा है पेज इंडस्ट्रीज यहाँ पर अगले लक्षे क्या हो सकते हैं आज यह ट्रेडिंग के लिए नहीं लेना चाहिए मुझे लगता है यह सीरीज के लिए यह अगले सीरीज के लिए यह स्टॉक रखके चलना चाहिए मेरा मानना है कि जो एक कपैल हैंडल का जो ब्रेक ओट देखने हो मिल रहा है आज वह बहुत ही स्टॉंग ब्रेक ओट है और बहुत ही स्टॉंग टागेट में उबर के आ रहे है तो जो टेक्निकली आज वह 25,800 के ऊपर क्लोजिंग होनी चाहिए अगर इसके ऊपर क्लोजिंग है तो मैं एकदम कमफटेबल हो इस टॉक को फोल्ड करने के लिए एक देर मैने के लियास से और टागेट के लिए आपको 28-29,000 के टागेट देखने हो मिल सकते हैं तो इधर से काफ़ी अच्छी अपसेट देखने हो मिलने वाली है क्योंकि एक अच्छा कंसुलेशन का ब्रेक ओट देखने हो मिल रहा है इसमें एक ही बात है अगले दो-तीन के लिए आप एक्स्पेक 880 पर है अगर यह इसके ऊपर बंद हो जाता है तो फिर क्या खरीद लें अगले एक महिने के व्यू से और उस स्थिति में स्टॉप लॉस क्या होगा बिल्कुल मैं यही सला नेरा था है दिपली जी कि अब भी खरीदना चाहिए स्टॉप लॉस अब का रहेगा और आज साथ ही आज बैंकिंग स्टॉक स्पेश्ट जी छोटे बैंक से वहाँ पर जबरदस्त अच्छा मूब दिखा है अलाबाद बैंक हाला कि आज यह खबरे इस पे निगेटिती ले उसके बावजूद भी एची परफॉमिस दिखा रहे है बैंक अव बरोदा बंधन बैंक आर 145 के करीब आती है वो असलांटी है इसलिए प्रिसाइज नहीं बात कर सकते है पर करीबन 145 के टागेट से नमान के चलना चाहिए स्टोप लॉस के लिए 136 याने देर रुपे के रिसक है करीबन 12-13 रुपे का रिवार्ड है तो काफी अच्छी अपसेट दिखने हम मिल जानी चाहिए तो बैंक को बरोदा ये अच्छा स्टोप लग रहा है और तेजी स्टोप पे आगे भी बढ़ सकती है ये किरन के वियो है लेकिन आज हमने कई ऐसे स्टोप देखे हैं जो की स्ट्रॉंग आउट परफॉर्मर रहे हैं ये कैश के स्टोप हैं एक इसमें है रेडिंग्टन स सुबा इसमें काफी बड़ी ब्लॉग डिल्स हुई थी उसके बाद स्टोप में तेजी बनी थी इंफाक ब्लॉग डिल का जो आक्शन था उजी बिजनस ही सबसे पहले आइडिंटिफाय किया था साड़े आट परसन मजबूत है ये स्टोप डेल्टा कॉप तेजी दिखात करता है अगर आप हपते दो हपते का वी लेते तो तू नाइटी प्रियंड़ के लेवल स्टेस करता नजर आना चाहिए ये कांटर है जहां पर एक सॉलिड अपमूब डेखनी हुए जिस तरीके के वालिम से और पिछले तीन दिन की जो डिलिवी मार्किंगे जब ये चुरू होगा और जो ब्रेक में गए तब किरन ने बताया क्योंकि फुटबॉल में बहुत रूची है और किरन आप तो महराश्रा टीम के फुटबॉल प्लेयर भी रहे हैं क्या ये सही है बिल्कुल 92-94 दो साल में महराश्रा के लिए खेल चुपा हूँ फुटबॉल तो आप तो पर ये पूरा फीफा वर्ल्ल का पूरा क्लोजली वाच करने वाल हैं अंश हम हर शुक्रवर को और रवियर को खिलते हैं पूरी जो हमर merit किम है वो पूरे मिलल मिलके हम ये सब मैच आजी को पांच को पांच बचे किस कांव को इन आपकी कि पढ़ने है तो ये पह जर्मनी यानि लास्ट वर्ल्ल कप की विनर जर्मनी जिसको उप सपोर्ट कर रहे हैं चले ठीक है आपके पिक्स भी पूचेंगे अभी किरन के क्राइब देटे करें जुबलेंट लाइफ पर आपके कॉमेंट्स जुबलन डैफ काफी स्ट्रॉंग चाट पैटन है और मेरा मानना है कि जरसे काफी अच्छी अपसेट इपने मिलेगी यह जो करेक्शन चल रहा है इसमें एक इंपर्टन डेजिस्टन्स यह एक बार निकल जाए तब इसमें बहुत स्ट्रॉंग मोमेंटम आएगा पर अभी भी वाय किया जा सकता है स्टॉप्रस रहेगा साथ सो का डीप डाउनेर के डिलिवी बेस्ट है पर मैं एग्रिसिव बायर्ट आप एट-टी के ऊपर रहा हुँगा ठीक है चले शुक्र या किरन आपका इन स्टॉक्स पर अपना व्यू देने के लिक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं